Hello there, how are you? I hope you are doing very well. आपका बहुत बहुत स्वागत है। CHSL tier 2 का एग्जाम और CGL tier 1 का एग्जाम आ गया। 90 दिन है CHSL tier 2 के लिए और 100 दिन है CGL exam के लिए। लोग कह रहे हैं सर कुछ study plan बताइए, strategy बताइए कि कैसे हम तैयारी करें और सिलेक्शन हो। तो लीजिए, ये रहा study plan. आगे जो 90 या 100 दिन है उसमें रोज 11 घंटे की पढ़ाई करनी है, हो जाएगी ना? रोज 11 घंटे की पढ़ाई करनी है। तैयारी का मतलब होता है कठिन चीज, तैयारी मतलब आराम से बैठना नहीं होता है। तो 11 घंटे की पढ़ाई बहुत मुश्किल और असंभव चीज नहीं है। There are people who are working for 12 hours, 13 hours, 14 hours a day. 13-14 घंटे की पढ़ाई करने वाले भी हैं। तो 11 घंटे की पढ़ाई करनी पड़ेगी इस कंपटीशन में अगर अपना, अपनी जगह बनानी है, अपनी सीट पक्की करनी है, अपना सिलेक्शन पक्का करना है तो। और ये जो 11 घंटे का study plan है डेली का, उसमें कुछ इस तरह से ब्रेकअप है उसका। इंग्लिश, जीएस और कंप्यूटर एक साथ मैं ले रहा हूँ और इसमें टाइम लिखा हुआ है कितने घंटे देने हैं। मैथ्स रीजनिंग में भी कितना वक्त देना है लिखा हुआ है। टाइपिंग रोज़ आधे घंटे करना है। अब आप सोचेंगे सर ये तीनों एक चीज़ क्यों लिए? ये तीनों चीज़ें मैंने एक साथ इसलिए ली क्योंकि सबको इंग्लिश में ही पढ़ना है। इंग्लिश इंग्लिश में पढ़ना है, जीएस को भी इंग्लिश में पढ़ना है, कंप्यूटर को भी इंग्लिश में पढ़ना है। अब बहुत सारे लोग इत्तेफाक नहीं रहेंगे इस बात से, कहेंगे अरे सर क्या बोल रहे हैं आप, हिंदी पढ़ने वालों का सिलेक्शन नहीं होता। नहीं होता, अब नहीं होगा, मैं बोल रहा हूँ नहीं होगा। आप देख नहीं रहे हैं कि पैटर्न क्या है एग्जामिनेशन का। सबसे ज़्यादा वेटेज किस सब्जेक्ट का है? इंग्लिश का है। आपको मालूम है कि जो इंग्लिश मीडियम बैकग्राउंड का स्टूडेंट है, जिसकी इंग्लिश बहुत अच्छी है, उसके पास एक क्लियर एडवांटेज है। आप उससे 15-20 नंबर हमेशा पीछे रहेंगे और 15-20 नंबर का मतलब हो गया कि डेढ़ एक लाख लोगों का गैप, कभी-कभी तो ये 1.5 लाख लोगों का गैप हो सकता है। तो आप ये मत समझिए कि हम किसी तरह से मेकअप कर लेंगे। अब जो पैटर्न है ये नया पैटर्न है and you have to think in a new way. आपको इस नए पैटर्न के हिसाब से सोचना, देखना, समझना और तैयारी करना पड़ेगा। तो पहले भी ज़रूरत थी और आज भी ज़रूरत है। आप सीजीएल का जो टीयर 2 एग्जामिनेशन हुआ, आप उसका पेपर देखिए, उस पेपर को लगाइए, आपको मालूम चलेगा कि शिफ्ट है, एक परिवर्तन है, चेंज है। जिस तरह के सवाल पूछे जा रहे थे पहले और जिस तरह का सवाल अब पूछा जा रहा है। आप ठीक से अगर आप एनालिसिस करेंगे तो you will find कि जो सबसे डोमिनेंट रोल प्ले कर रहा है सिलेक्शन में आज के टाइम पे वो इंग्लिश ही है, चाहे वो CHSL हो चाहे सीजीएल हो। और आपकी इंग्लिश नेचुरलाइज होनी चाहिए, स्वाभाविक होनी चाहिए, सहजता से समझना, पढ़ना, लिखना, बोलना आना चाहिए।
तो ये तभी हो पाएगा जब आप इंग्लिश इंग्लिश के साथ समय ज़्यादा बिताएंगे। दो महीने बंगाल रह जाते हैं, दो महीने तो बंगाली आ जाती है, दो महीने पंजाब रह जाते हैं, पंजाबी आ जाती है। डेढ़ साल का बच्चा इंग्लैंड में जन्मता है, अमेरिका में, ब्रिटेन में जन्म जन्मता है, इंग्लिश बोलता है। तो भाषा ऐसे ही सीखते हैं, उस माहौल में रहने से जितना उस भाषा के साथ एक्सपोजर जुड़ा होगा वो भाषा आएगी आपको। तो अगर आप कंप्यूटर और जीएस पढ़ते हैं इंग्लिश में तो हो सकता है कि आपको कम समझ में आए शुरू में, एक डेढ़ महीने दिक्कत हो सकती है, एक महीना डेढ़ महीना नहीं, एक महीना थोड़ा कम समझ में आएगा, लेकिन फिर भी आपको हार नहीं मानना है, गिव इन नहीं करना है, गिव अप नहीं करना है। You have to continue reading this things in English. इन चीज़ों को इंग्लिश में पढ़ना जारी रखना है, थोड़े समय में आप कंफर्टेबल हो जाएंगे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अब कंप्यूटर कहाँ से पढ़ें, तो सीबीएसई जो सीबीएसई पैटर्न पे नाइन्थ और टेंथ की कंप्यूटर बुक्स हैं उनको पढ़िए। एनसीईआरटी बुक्स, एनसीईआरटी की बुक है कंप्यूटर पे, आप उसको पढ़िए। तो कंप्यूटर आप पढ़ जाइए इंग्लिश में। जीएस को भी आपको इंग्लिश में पढ़ना है। जीएस में कैसे तैयारी करना है, देखिए सबसे पहले तो आपको basic history, geography, environment, polity ये सब आना चाहिए, इकोनॉमिक्स, साइंस। तो अगर आप पहले से कवर कर लिए तो ठीक है, नहीं तो अभी भी कवर कर सकते हैं आप। देखिए बहुत सारे लोगों के पास लूसेंट की किताब होती है या ऐसी किताब होती है जिसमें point wise information, point wise information दिया रहता है, तो वो हेल्पफुल है, सच में हेल्पफुल है। इसलिए हेल्पफुल है क्योंकि अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से पहले गुजरिए, वो बहुत ज़रूरी है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से पेपर वाइज गुजरिए, एक पेपर में 25 क्वेश्चंस हैं, अगले पेपर में 25 क्वेश्चंस हैं, ऐसे पेपर वाइज गुजरिए आप। अगर आप 60, 70, 80 पेपर से गुजरेंगे, if you go through them, you will realise कि 50 से 60 टॉपिक ऐसे हैं जो फिक्स्ड या स्टैटिक नेचर के हैं, उससे सवाल बार बार पूछा जाता है। तो वो जो स्टैटिक टॉपिक्स हैं या फिक्स टॉपिक्स हैं उनको आपको लूसेंट जैसी किताब से या पीडीएफ से आपको तैयार तो करना ही पड़ेगा। तो लूसेंट की किताब या इस तरह का कोई पीडीएफ है वो हेल्पफुल तो है, लेकिन अगर आप कोई नरेटिव, कोई स्टोरी, कोई टेक्स्ट बुक जिसमें लंबी, मतलब पूरा वो एक पैराग्राफ फॉर्म में चीज़ें हैं जहाँ पॉइंट वाइज इन्फॉर्मेशन नहीं बल्कि पूरा नरेटिव है, पूरी कहानी फॉर्म में लिखा है, ऐसा टेक्स्ट बुक अगर आप पढ़ेंगे तो आपके भीतर एक बेसिक इंटेलिजेंस या अवेयरनेस हो जाएगा जीएस को लेकर। आपको समाज, देश, दुनिया की समझ बढ़ेगी, हिस्ट्री को लेकर, पॉलिटी को लेकर, इकोनॉमिक्स को लेकर, बेसिक साइंस समझ में आएगा आपको, और इसकी वजह से आप ना एक इंटेलिजेंट आदमी हो जाएंगे। फिर करंट अफेयर्स पढ़ेंगे तो बेहतर समझ में आएगा कि क्यों हुआ, कहाँ हुआ, कैसे हुआ। या स्टैटिक टॉपिक्स भी पढ़ेंगे ना तो स्टैटिक टॉपिक्स को आप बेहतर तरीके से डाइजेस्ट कर पाएंगे, क्योंकि तब आप ज्योग्राफी पढ़े रहेंगे। ज्योग्राफी पढ़ने से बहुत सारा इन्फॉर्मेशन आपके दिमाग में और एक बेसिक समझ रहेगी चीज़ों की, तो स्टैटिक टॉपिक्स भी, करंट अफेयर्स भी बेहतर समझ में आएगा।
तो बहुत वक्त है आपके पास, क्योंकि मैंने जीएस में डेढ़ घंटे रखे हैं। अगर आप सौ दिन के हिसाब से देखें तो ए कितना है, डेढ़ सौ घंटे का आपके पास वक्त है, हंड्रेड फिफ्टी आवर्स। तो हंड्रेड फिफ्टी आवर्स बहुत वक्त होता है, बहुत वक्त होता है। अगर आप चाहें तो इसमें एनसीईआरटी के बुक्स आप कवर कर सकते हैं क्लास सिक्स से लेकर टेन तक कर, या उससे भी बेहतर ऑप्शन है, कई सारी किताबें ऐसी होती हैं, जैसे कोई एक टेक्स्ट बुक मिल जाए जो पूरी हिस्ट्री को कवर करे, कोई ऐसी टेक्स्ट बुक मिल जाए जो पूरे पॉलिटी को कवर करे, कोई ऐसी टेक्स्ट बुक मिल जाए जो पूरे साइंस को कवर करे, ऐसी होती हैं किताबें। तो आप ऐसी टेक्स्ट बुक थोड़ा जल्दी समय में पूरे सिलेबस को पढ़ा सकती हैं आपको। So you can go for those books and I believe कि हंड्रेड फिफ्टी आवर्स में आप कवर कर लेंगे सब कुछ, ठीक है। तो जो स्टेप नंबर वन ये है कि पहले आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से गुजर जाओ, आप fifty question, twenty five, twenty five, twenty five questions करके ऐसे साठ, सत्तर, अस्सी पेपर से गुजर जाओ, ताकि आपके दिमाग में एक अंडरस्टैंडिंग, एक बेसिक समझ विकसित हो जाए कि हाँ भाई कौन से वो पचास या साठ टॉपिक्स हैं स्टैटिक या फिक्स टॉपिक जिससे बार बार सवाल पूछा ही जा रहा है, उन टॉपिक्स को आप लूसेंट जैसी किताब या पीडीएफ से तैयार कर लीजिए। करंट अफेयर्स के लिए आपको वीकली सेशंस देखने हैं, डेली सेशन नहीं। आप में से बहुत लोग हैं जो डेली सेशन देख रहे हैं। अरे भाई करंट अफेयर्स मतलब रोज भारत में इतनी चीजें हो जा रही हैं। अच्छा एक चीज अगर आज हुई, कोई घटना घटी, कोई चीज हुआ, तो क्या एक दिन में वो कहाँ पूरा पैन आउट होता है? एक आज कोई घटना हुई तो कल उसका कुछ अलग रूप होगा, परसों कुछ और डेवलप होगा, अगले दिन कुछ और डेवलप होगा। कम से कम एक हफ्ता तो लगता है पूरे इंसिडेंट को अनफोल्ड होने में, पूरी घटना को अनफोल्ड होने में। तो रोज रोज क्यों पढ़ते हो यार आप? तो और सबसे बड़ी बात है कि डेली करंट अफेयर्स पढ़ रहे हो, फिर जाके एक वीकली रिकैप भी कर रहे हो, वीकली जाके पूरा रिकैप कर रहे हो, फिर मंथली रिकैप कर रहे हो। Why are you giving so much time to it? आपको वीकली करना चाहिए, वीकली करंट अफेयर्स करना चाहिए, ठीक है। आप सहमत हो भी सकते हो और नहीं भी हो सकते, पर अगर आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो गाइडेंस के लिए देख रहे हैं कि आपको कुछ रोशनी, लाइट, गाइडेंस चाहिए, सही गाइडेंस, तो मैं आपको दे रहा हूं। अब हम बात कर रहे हैं, अच्छा याद रखना है कि कंप्यूटर हो चाहे जीएस हो, होना इंग्लिश में चाहिए। शुरुआत में महीने डेढ़ महीने दिक्कत होगी। इंग्लिश बहुत आसान है, चार महीने में इंग्लिश के उस्ताद बन जाते हैं। प्रॉब्लम यह है कि आपको मालूम नहीं है इंग्लिश इतना आसान है, आपको ये भी नहीं मालूम इंग्लिश सीखना कैसे है। आप में आप में से सब लोगों, मतलब नाइन्टी परसेंट ऑफ लोगों को ये लगता है कि इंग्लिश का मतलब होता है इंग्लिश रूल्स रटना, शब्दों को रटना। अरे इंग्लिश रूल्स रटना, शब्दों को रटना, ये बहुत छोटा काम है। आप शब्द आगे रटते हैं, पीछे भूलते चले जाते हैं। आप ग्रामर रूल्स पढ़ते हैं, आप पेपर लगा के देखो सीजीएल टीयर टू का भी जो एग्जाम हुआ, देखिए आपने जो ग्रामर रूल्स रटे हैं वो कितना काम आ रहा है उस पेपर को सॉल्व करने में, आपको खुद पता चल जाएगा। तो इंग्लिश ये नहीं होता है ग्रामर रूल्स रटना। मेरी एक वीडियो है यूट्यूब पर hundred and one grammar rules by Srikant sir, उसमें एक सौ एक ग्रामर रूल मैंने पढ़ा है। लोग जो छः महीने पढ़ाते हैं वो मैंने ढाई तीन घंटे में पढ़ा दिए। तो आपको लगता है वो ढाई तीन घंटे की वीडियो देख लेंगे और आपको इंग्लिश आ जाएगा, ग्रामर रूल पढ़ने से इंग्लिश कवर हो जाएगा, तो आप करके देखिए। No, that's not English. English सीखने का एक तरीका है। तो अगर इंग्लिश में बहुत कमज़ोर हैं तो आपको एक काम करना पड़ेगा, तब मैथ्स आपका बहुत अच्छा होगा। अगर इंग्लिश बहुत कमज़ोर है तो इसका मतलब है मैथ्स में आप बहुत अच्छे हैं, तो आपके पास एक फ्लेक्सिबिलिटी है कि आप मैथ्स से थोड़ा वक्त निकाल लीजिए। मैथ्स बहुत लोग हैं जो, जो टीचर जैसे हैं, पढ़ा रहे हैं लोगों को मैथ्स पूरा पूरा कर लेते हैं, ऐसे लोग मैथ्स में से दो घंटा निकाल सकते हैं। आप दो घंटा मैथ्स निकाल करके इंग्लिश में दे दीजिए। तो एक फ्लेक्सिबिलिटी है, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं ये काम कि मैथ्स बहुत बढ़िया है तो इंग्लिश को ज़्यादा वक्त दीजिए। किसी किसी की इंग्लिश बहुत अच्छी है, मैथ्स बहुत पुअर है, तो वो आदमी इंग्लिश का समय निकाल के मैथ्स को देगा। तो ये कॉमन सेंस की बात है, सामान्य बुद्धि की बात है, इसको समझना, एडजस्ट करना है उस हिसाब से। तो अगर मान लीजिए इंग्लिश बहुत कमज़ोर है, कुछ आता ही नहीं है, बड़ी स्थिति खराब है, डामाडोल है, in that case you can take some time out from maths. Maths से कुछ वक्त निकाल के झोंक दीजिए इंग्लिश में। तो ये अगर दो घंटे निकाल लीजिए मैथ्स से तो ये साढ़े पाँच घंटे का वक्त हो गया इंग्लिश। अब ये इंग्लिश साढ़े पाँच घंटे में आप क्या क्या कर सकते हैं? तो अगर मान लीजिए पहले तो कंप्लीट इंग्लिश आनी चाहिए। कंप्लीट इंग्लिश का कोर्स जो आपको इंग्लिश सिखा दे, सही सही पढ़ना लिखना बोलना सुनना, सारे ग्रामर रूल्स और इंग्लिश में उस्ताद जैसी फीलिंग कि आप हर तरह के सवाल कर सकें, इसका कोई कोर्स है नहीं। एक कोर्स है जो मैं पढ़ाता हूँ, अब ऐसा लगता है मैं बेच रहा हूँ अपना course, but that's the reality. जो लोग पढ़ चुके हैं वो बताएंगे कि ये जो पार्ट्स ऑफ स्पीच और नाउन प्रोनाउन और रूल है वो बहुत छोटी चीज़ है, उस तरह से इंग्लिश आएगी भी नहीं। जो मेरे स्टूडेंट्स हैं दे विल टेल यू कि सही तरीके से इंग्लिश कैसे सीखा जाता है। एक्चुअली इंग्लिश में पांच चीज़ें होती हैं, subject, verb, object, complement, adverbial. उन्हीं पांच चीज़ों का उस्ताद बनना होता है। आपको मेन दिक्कत जो है वर्ब कंपोनेंट में होता है। जो वर्ब कंपोनेंट है उसके 120 फॉर्म होते हैं, उसके ना आने की वजह से इंग्लिश समझ में नहीं आता, आप लिख और बोल भी नहीं पाते। तो कोई ऐसा कोर्स भी नहीं है, कोई किताब भी नहीं है जो आप वर्ब कंपोनेंट के 120 फॉर्म को आपको सिखाए। तो आप सिर्फ क्या करते हैं कि ये जो ग्रामर रूल्स रट लेते हैं 120, 130, 140, और आपको लगता है बस हो गया इंग्लिश। दैट्स द प्रॉब्लम, यही तो समस्या है। तो ये जो कंप्लीट इंग्लिश कोर्स है, जान के हैरानी होगी कि ये कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है, इंग्लिश का सबसे जबरदस्त कोर्स है, इंग्लिश की एक एक चीज कवर करने वाला, परहैप्स वर्ल्ड्स बेस्ट कोर्स, और सिर्फ 80 घंटे का है, 80 आवर्स का है। डेढ़ घंटे का एक सेशन होता है और 80 सेशंस हैं, तो डेढ़ घंटे 80 सेशंस यानी 120 घंटा। लेकिन 120 घंटा को हम 80 घंटा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वो 1.5x के स्पीड पे आप देखेंगे। तो अगर 1.5x के स्पीड पे देख रहे हैं कोर्स को, तो पूरा कंप्लीट इंग्लिश कोर्स, जो कंप्लीट इंग्लिश कोर्स है, आप कवर कर लेंगे 80 आवर्स में, ठीक है। और इसके बाद आपको एक और 50 आवर्स की ज़रूरत पड़ेगी, 50 आवर्स 60 आवर्स की ज़रूरत पड़ेगी प्रैक्टिस बैच की।
तो हमने कहा कि मैथ्स से कुछ टाइम निकाल के इंग्लिश को दीजिए, एक घंटा निकाल लीजिए, साढ़े चार घंटे हो गए। अगर दो घंटे निकालेंगे तो साढ़े पाँच घंटे। तो अगर हम साढ़े चार घंटे भी ले लें अगर, तो आपके पास सौ दिन है, चार सौ घंटा, साढ़े चार सौ घंटे हैं, फोर हंड्रेड फिफ्टी आवर्स है, बहुत वक्त है आपके पास। मैं सिर्फ एक सौ तीस घंटे ले रहा हूँ इसमें से। अब आपको एक और काम करना है, बहुत ज़रूरी काम करना है, एडिटोरियल और वोकैब बूस्टर। मैं हमेशा कहता था कि ये इंडिया का बेस्ट सेशन है एडिटोरियल और वोकैब बूस्टर। बहुत लोग एक जगह अटक गए थे, उनका स्कोर एक जगह अटक गया था। एक ऐसा स्टेज आता है जब आप ग्रामर रूल्स रट के, प्रैक्टिस करके, वोकैब रट के एक जगह पहुंच जाते हैं और उसके बाद स्कोर बढ़ना बंद हो जाता है, क्योंकि फर्दर डेप्थ इंग्लिश में नहीं आती है। वहां ये काम आता है, है ना। सैकड़ों लोग तो मेरे पास मैसेज और फोन किए कि सिर्फ एडिटोरियल और वोकैब बूस्टर से दे गॉट सेलेक्टेड। ये आपको करना ही पड़ेगा। शुरुआत में इसमें दो घंटे का वक्त लगेगा, क्योंकि वोकैब जो एडिटोरियल और वोकैब बूस्टर ये है, इसमें आपको ना सिर्फ एडिटोरियल सेशन देखना है, एडिटोरियल पढ़ना है, बल्कि एक एक्सरसाइज है वोकैब बूस्टर, उसमें भी बीस मिनट लगेंगे आपको करने में, पंद्रह मिनट लगेंगे। तो दो घंटे का वक्त लग जाएगा आपको एडिटोरियल और वोकैब बूस्टर करने में। मेहनत वाला काम है, लेकिन सफलता की का रास्ता मेहनत से होकर गुजरता है। सिलेक्शन चाहिए तो ये करना पड़ेगा, और अगर आराम चाहिए तो इसको मत करो, लेकिन सिलेक्शन नहीं होगा। सिलेक्शन का रास्ता मेहनत से होकर गुजरता है। अब चाहे जितना कष्ट हो, नानी जी याद आ जाए, करना पड़ेगा आपको, you have no way out. तो एडिटोरियल और वोकैब बूस्टर आपको करना पड़ेगा। हम्म। अब एक बात देखिए कि रीडिंग पर्याप्त हो रहा है आपका इंग्लिश में। क्यों रीडिंग पर्याप्त हो रहा है लिसनिंग? क्योंकि आप कंप्यूटर भी पढ़ रहे हैं, जीएस भी पढ़ रहे हैं, सब किस में पढ़ रहे हैं? इंग्लिश में पढ़ रहे हैं। फिर भी अगर आपके पास टाइम बच रहा है, आपने मैथ्स से लिए हैं, दो घंटे उठा लिए हैं आपके पास, तो दो घंटे मैथ्स से उठा लिए, साढ़े पाँच घंटे का वक्त मिल रहा है। तो जो पढ़ने वाली चीज़ है इनके अलावा, जीएस कंप्यूटर के अलावा, वो है न्यूज़पेपर। बहुत ज़रूरी है। आप अगर देखेंगे तो जितने भी पैसेजेस पूछे जा रहे हैं, most of these passages, most of these जो क्लोज पैसेजेस पूछे जा रहे हैं वो भी, जो आरसी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पैसेज पूछा जा रहा है वो भी, they're all newspaper articles, newspaper reports. तो न्यूज़पेपर में जो रिपोर्टिंग होती है उसमें जो लेख लिखे जाते हैं उनका एक पर्टिकुलर स्टाइल होता है, उनकी एक पर्टिकुलर वोकेबलरी होता है, और आपके एग्जाम के लिए that's the most important thing I think. तो आपको न्यूज़पेपर रीडिंग कर सकते हैं आप, अगर वक्त मिल रहा है तब, ठीक है। बाकी मैं आपको नंबर दूंगा, ये नंबर है, आगे मैं बताऊंगा। फिर भी अगर आपको किसी तरह की गाइडेंस हो तो हर पल मैं आपके साथ हूँ। You can WhatsApp your queries, your doubts, जो सवाल है मैं उनका आंसर दूंगा इंग्लिश से रिलेटेड। अब हम चलते हैं मैथ्स और रीजनिंग में। मैथ्स और रीजनिंग ऐसा दो सब्जेक्ट है जिसमें सबसे बड़ा प्रोग्रेस या मेन जो कुछ करना है वो प्रैक्टिस से होता है। मतलब बहुत लोग क्या कर रहे हैं आजकल, एक गलती कर रहे हैं, वीडियो ज़्यादा देखते हैं। वीडियो देखने से मैथ्स और रीजनिंग नहीं आता है। वीडियो कम देखो, मैथ्स लगाओ ज़्यादा, रीजनिंग लगाओ ज़्यादा। ये पूरा गेम है लगाने का, क्वेश्चन लगाने का। आप जब क्वेश्चन लगाएंगे मैथ्स रीजनिंग का तो खुद समझ में आ जाएगा कि ये एरिया, ये चैप्टर है जहाँ दिक्कत है। उस चैप्टर को जाके आप देख लीजिए, यूट्यूब पर वीडियो देख लीजिए, किसी टीचर से मिल लीजिए, यू गेट हेल्प। लेकिन ये गलती मत करिए कि आप वीडियो देख रहे हैं, लोगों को लगता है ये वीडियो मैंने चैप्टर का देख लिया, चैप्टर मुझे आ गया। भाई साहब एक चैप्टर का 20 बार वीडियो देख लीजिए, वो चैप्टर आपको नहीं आया है। जब आप क्वेश्चन लगाने चलेंगे दिमाग घूम जाएगा, सवाल लगाएंगे इतना टाइम लेंगे। मैथ्स और reasoning is all about practice, practice practice practice, practice is the key. इसमें मास्टर की कम जरूरत है, आपको अपना हाथ जगन्नाथ, खूब प्रैक्टिस करिए, यही इसका की है। खूब प्रैक्टिस करिए। जिसकी इंग्लिश बहुत अच्छी है, if you are very very good at English, you can take some time out from English and you can give it to maths. बहुत इंग्लिश अच्छी है तो फिर थो-, थोड़ा समय निकालिए, डेढ़ घंटा निकाल के और मैथ्स में लगा दीजिए। तो मैथ्स और रीजनिंग प्रैक्टिस का गेम है, खूब प्रैक्टिस करिए। और टाइपिंग रोज करिए। टाइपिंग में भी एक खासियत है, आधे घंटे की प्रैक्टिस, अ, टाइपिंग करिए। टाइपिंग में क्या करेंगे, टाइपिंग में अपने मन की बात लिखिए। जैसे आपने कोई न्यूज़पेपर आइटम पढ़ा, कोई पैसेज आप सॉल्व कर रहे थे मॉक पेपर लगाते हुए, आपको देखिए मॉक पेपर लगाना रोज है, मतलब हफ्ते में छह दिन लगाना है या पांच दिन लगाना है। अब दो तरह से मॉक लगा सकते हैं, सेक्शनल मॉक लगा सकते हैं या कंबाइंड मॉक चारों पेपर का लगा सकते हैं एक साथ, जैसे भी आपको अच्छा लगे आप लगा सकते हैं। पर पांच मॉक हफ्ते में या छह मॉक लगाना ही आपको लगाना चाहिए। सात मॉक नहीं लगाना है, सेवन मॉक्स नहीं लगाने हैं, सातों दिन मॉक लगाने की जरूरत नहीं है। एक दिन आपको खाली चाहिए जिसमें आप पीछे के पांच या छह मॉक्स को एक बार देखें, उसे रिफ्लेक्ट करें, उस पर कुछ सीखने, समझने, रिवीजन करने का वक्त रहे। तो टाइपिंग में क्या करना है कि जो कुछ आप कभी कुछ जैसे इंग्लिश में जो पढ़े हुए हैं, कोई न्यूज़ आइटम पढ़े हैं, कोई एडिटोरियल पढ़े हैं, उसी चीज़ को ना आप खुद से लिखने की कोशिश करिए टाइपिंग में। दोनों काम एक साथ होगा, टाइपिंग प्रैक्टिस भी होगी और लिखने, इंग्लिश लिखने की प्रैक्टिस होगी। और आपको पा मालूम है, इंग्लिश लिख लीजिए आप पच्चीस दिन, पच्चीस दिन जब आप इंग्लिश लिखते हैं ना, इंग्लिश में इतनी तगड़ी, इतना तगड़ा प्रोग्रेस होता है, इतना आप सीखते हैं, इतना डेप्थ बढ़ता है इंग्लिश में, इंसाइट बढ़ता है, आप उसकी कल्पना नहीं कर सकते। जो एक क्रिटिकल स्किल है to deepen your knowledge in English. English में अपने ज्ञान को और गहरा करने का जो एक बहुत ही, अ, सही तरीका है वो है लिखना, राइटिंग। तो टाइपिंग करते हुए अपने मन की बात लिख सकते हैं, कोई न्यूज़पेपर एडिटोरियल पढ़ा उसको लिख सकते हैं। तो दोनों चीज़ें होंगी, टाइपिंग प्रैक्टिस भी होगी, इंग्लिश राइटिंग की भी प्रैक्टिस होगी। तो ये जो है मोटा मोटी एक strategy और study plan है। इसमें आप अपने हिसाब से एडजस्टमेंट कर सकते हैं। जिसकी इंग्लिश बहुत अच्छी है मैथ्स से टाइम निकाल, मतलब मैथ्स को टाइम दे दे इंग्लिश से समय निकाल के, और जिसका मैथ्स बहुत अच्छा है वो मैथ्स का थोड़ा समय निकाल के इंग्लिश में दे दे। So you have to make this adjustment. अब जो है एक बात पर जो विशेष जोर देना है वो फिर से मैं जोर दे देता हूं कि आपको डेली करंट अफेयर्स नहीं देखना है, वीकली करंट अफेयर्स देखना है। हमेशा याद रखो, वीकली करंट अफेयर्स देखना है। रोज रोज करंट अफेयर्स में टाइम मत लगाओ, उस टाइम को जीएस पढ़ने में लगाओ। जीएस पढ़ो, जीएस की कुछ किताबें पढ़ो, कोई चैप्टर पढ़ो, कोई स्टैटिक टॉपिक आइडेंटिफाई किया उसको तैयार करो। रोज करंट अफेयर्स नहीं पढ़ना है, वीकली करंट अफेयर्स पढ़ना है, ठीक है। और हमने कहा छह मॉक पेपर्स लगाइए पर वीक, सात दिन होते हैं, छह मॉक लगाइए या पांच मॉक लगाइए, ठीक है। सेक्शनल मॉक भी लगा सकते हैं और कंबाइंड मॉक भी चारों पेपर का लगा सकते हैं। अब इतने के बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई डाउट है, कोई गाइडेंस की ज़रूरत है तो my phone number is six three zero six two double one seven six one. You can contact me on this number. आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, ठीक है। ExamFodu आपका ऐप है, मेरा, आपका, हम लोगों का ऐप। ये ऐप डाउनलोड कर लीजिए क्योंकि इसी ऐप पे मैं अब एक्सक्लूसिवली हूँ। मैं सिर्फ ExamFodu पे पढ़ा रहा हूँ, पेड बैच, और बहुत सारा फ्री कंटेंट जो आपके लिए यूजफुल है वो भी लेके आ रहा हूँ। चारों सब्जेक्ट के बेस्ट कोर्सेज। मैंने कहा जीएस हिंदी में नहीं पढ़ना है क्योंकि जो नया पैटर्न है, जो नया वक्त है, जो नया कंपटीशन है, उसमें जीएस हिंदी में पढ़ना काउंटर प्रोडक्टिव है, नौकरी से दूर ले जाने वाली चीज़ है। अब आपको जीएस इंग्लिश में पढ़ना है तो बेस्ट टीचर इंग्लिश में जीएस पढ़ाने वाले मैंने ढूंढा है, वो आएंगे, I will introduce him to you. Maths के बेस्ट कोर्सेज क्या हो सकते हैं, क्या कंटेंट आप तक पहुंच सकता है, रीजनिंग के बेस्ट टीचर क्या हो सकते हैं, कैसे आपको कंटेंट डिलीवर कर सकते हैं। So I am trying to provide the best to you. तो ExamFodu app जो आपका ऐप है उसको आगे बढ़ाइए, डाउनलोड करके बहुत सारा फ्री कंटेंट लीजिए, पेड बैचेस भी उसी पे रहेंगे। That's it from my side today. I'll see you next time. Till then, take care of yourself. Bye bye.